स्वागत है दोस्तों आपका एक बार फिर से एक नए लेक्चर में। दोस्तों यह है वायरस का लेक्चर नंबर तीन। इसके पहले के दो लेक्चर में हम लोग वायरस से संबंधित जो बेसिक चीज़ें थी, जैसा कि वायरस की डिस्कवरी से लेकर इसका शेप, साइज और इसके अंदर क्या जेनेटिक मटेरियल यानी न्यूक्लिक एसिड है, डीएनए है, आरएनए है, डबल स्ट्रैंडेड, सिंगल स्ट्रैंडेड, यानी इसकी जो बेसिक चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें हम लोग इसके पहले के दो लेक्चर में पढ़ चुके हैं। आज के इस लेक्चर में हम लोग एक पर्टिकुलर एक वायरस के बारे में पढ़ेंगे, जैसा कि bacteriophage. इसके आगे भी जो लेक्चर आते रहेंगे, प्रत्येक लेक्चर में एक एक वायरस के बारे में हम आपको बताते रहेंगे। जो वायरस खास है जिससे संबंधित एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं, उन सभी वायरस के बारे में हम आपको डिटेल में समझा देंगे और कैसे सवाल आते हैं ये सारी चीज़ें आपको बता देंगे। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं इस लेक्चर में bacteriophage के बारे में। तो सबसे पहले आइए देखते हैं bacteriophage क्या है। दोस्तों नाम से तो लग रहा है कि bacteriophage कोई बैक्टीरिया होगा। अगर आपको बेसिक चीज़ें सारी चीज़ें क्लियर नहीं होगी या लोअर क्लासेस में आपने अच्छे से नहीं पढ़ा होगा तो शायद आपको लग सकता है कि bacteriophage एक बैक्टीरिया होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। bacteriophage एक वायरस है। क्यों इसे bacteriophage कहा जाता है? क्योंकि यह बैक्टीरिया के ऊपर अटैक करता है, यानी बैक्टीरिया की कॉलोनी को डिस्ट्रॉय करता है, नष्ट करता है। कुल मिलाकर समझिए ये बैक्टीरिया को मार डालता है, इसलिए इसे bacteriophage कहा जाता है। तो दोस्तों ये चीज़ें क्लियर हो गई कि bacteriophage किसे कहेंगे, यानी कि ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया को ही किल कर दे उसे bacteriophage कहेंगे, यानी ऐसे वायरस को bacteriophage कहेंगे। अब आइए देखते हैं कि इसकी खोज सर्वप्रथम किसने किया। तो दोस्तों एक वैज्ञानिक हैं एफ डब्ल्यू ट्वर्ट, एक वैज्ञानिक है एफ डब्ल्यू ट्वर्ट, नाम याद रखेंगे, Frederick William Twort. Frederick William Twort नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में bacteriophage वायरस की खोज किए। इसके दो साल बाद उन्नीस सौ सत्रह में एक और वैज्ञानिक आए जिनका नाम है डी हेरेल। उन्होंने bacteriophage के बारे में पूरा डिटेल में अध्ययन किया, डिटेल में इसका स्टडी किए और उन्होंने बताया कि जो bacteriophage है यह ई कोलाई बैक्टीरिया यानी कि एस्चेरिचिया कोलाई बैक्टीरिया जो है इसकी कॉलोनी को डिस्ट्रॉय करता है, यानी कि इसकी कॉलोनी को नष्ट कर देता है। किसकी कॉलोनी को? तो ई कोलाई बैक्टीरिया की कॉलोनी को। और कौन नष्ट कर देता है? ये bacteriophage वायरस। इसलिए इस bacteriophage वायरस को आप कोलीफेज भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये ई कोलाई बैक्टीरिया को नष्ट करता है, इसलिए कोलीफेज भी इसको कह सकते हैं या फिर फेजेज भी कह सकते हैं। इसके अलावा आपको एक बात और याद रखना है, सामान्यतः जो bacteriophage होते हैं इनके अंदर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए पाया जाता है। बाकी सारा डिटेल हम आगे बता रहे हैं। दो चीज़ें आप सबसे पहले याद रखिए। पहला तो bacteriophage किसे कहेंगे, तो ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया को किल करता है उसे bacteriophage कहेंगे। बाकी इसकी खोज सबसे पहले 1915 ईस्वी में एक वैज्ञानिक एफ डब्ल्यू ट्वर्ट ने किया और दो साल बाद एक और वैज्ञानिक डी हेरेल ने bacteriophage के बारे में पूरा डिटेल स्टडी किया और ये बताया, इन्होंने ये बताया कि जो bacteriophage है यह ई कोलाई बैक्टीरिया के कॉलोनी को नष्ट करता है, अतः आप इसे कोलीफेज या फेजेज भी कह सकते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं आप नोट कैसे करेंगे अपने नोटबुक में। देखिए bacteriophage हेडिंग डाल के और नीचे लिख देंगे the viruses that infect bacteria, यानी ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता हो नोन एज bacteriophage, ऐसे वायरस को आप bacteriophage कहेंगे। इसके बाद देखिए sea water can hold 100 million bacteriophage per M L, यानी जो सी वाटर है, सागर का जल है, उसके एक एम एल में, यानी कि एक एम एल जल में या वाटर में 100 मिलियन bacteriophage पाए जा सकते हैं। यानी कि सागर के एक एम एल जल में, एक एम एल पानी में ही जो है, अ, 100 मिलियन bacteriophage पाए जा सकते हैं। इसके बाद फिर देखिए bacteriophage were first studied by F W Twort, ये नाम आप याद रखेंगे, एफ डब्ल्यू ट्वर्ट नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले इसकी स्टडी किया इन 1915 ईस्वी में। एफ डब्ल्यू का मतलब फ्रेडरिक विलियम ट्वर्ट। इसके बाद आगे लिख देंगे इन 1917 यानी 1917 ईस्वी में bacteriophages extensively studied by D Herel, यानी कि बृहद स्टडी इसका किए, यानी कि पूरा विस्तार से इसके बारे में अध्ययन किए कौन, डी हेरेल। फिर आगे लिख देंगे डी हेरेल सेड that, उन्होंने कहा कि bacteriophages destroy the colony of E coli, यानी कि ई कोलाई क्या है, एक बैक्टीरिया है, और bacteriophage क्या है, वायरस है, यानी कि जो bacteriophage वायरस है वह ई कोलाई बैक्टीरिया की कॉलोनी को डिस्ट्रॉय करता है। सो इसलिए bacteriophages also known as coliphage, इस वजह से bacteriophage को आप कोलीफेज भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि यह बैक्टीरिया या ई कोलाई बैक्टीरिया की कॉलोनी को डिस्ट्रॉय करता है। अब देखिए फिर है bacteriophages usually have dsDNA, ये बात मैंने पिछले लेक्चर में भी आपको बताया है, अभी भी बता दे रहे हैं। bacteriophage जो है उसके पास सामान्यतः डीएसडीएनए पाया जाता है, यानी डबल स्ट्रैंडेड डीएनए पाया जाता है, ये बात भी आप याद रखेंगे। फिर आगे लिखेंगे Three common form of bacteriophages that is, यानी जो bacteriophage है इसके तीन मुख्य यानी तीन कॉमन टाइप हैं, तीन कॉमन प्रकार के बैक्टीरिया हो bacteriophage होते हैं। यानी जो bacteriophage है इसके तीन कॉमन प्रकार हैं, जिसमें टेल्ड bacteriophage और क्यूबिक bacteriophage और एक है फिलामेंटस bacteriophage. यानी तीन कॉमन तरह के bacteriophage पाए जाते हैं, जिसमें देखिए पहला है टेल्ड bacteriophage, क्यूबिक bacteriophage और फिलामेंटस bacteriophage. एक लाइन आप और याद रखेंगे, tailed bacteriophages also known as T phages. और फिर देखिए टी फेजेज आर यूजुअली या मोस्टली टू टाइप्स, दैट इज, यानी जो टी फेज हैं उसके मुख्य रूप से दो तरह होते हैं, यानी दो प्रकार होते हैं। पहला देखिए क्या है, टी इवन फेजेस, यानी जो इवन यानी सम संख्या में होते हैं, इवन नंबर में, वो टी टू टी फोर इस तरह से होते हैं। और फिर जो दूसरा है यानी कि टी ऑड फेजेज, वो टी वन टी थ्री इस तरह से होते हैं। यानी दो इसके मुख्य प्रकार होते हैं, केवल टी फेज के लिए कहा गया है। इसके बाद फिर है structure of bacteriophage, यह बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको जानना है, यानी bacteriophage के स्ट्रक्चर में क्या-क्या चीज़ें हैं। और फिगर आप अपने नोटबुक में बिल्कुल इसी तरह का टिपिकल बना लीजिए। बाकी फ़ोन वगैरह में या फिर इसके अलावा बुक में कई तरह का फिगर दिया है, जिसमें किसी में कुछ चीज़ें छोड़ दिया है, किसी में कुछ चीज़ें छोड़ दिया है। यह एक कॉमन टाइप का डायग्राम हमने बनाया है, जिसमें लगभग जो इम्पोर्टेंट चीज़ें वो सभी चीज़ें हमने यहाँ पर दिखाया हुआ है। चलिए देखिए क्या है, ये देखिए ये वाला पोर्शन जो है ऊपर का, इसको आप हेड कहेंगे। और फिर जो ये देखिए नीचे का यहाँ से यहाँ से लेकर के यहाँ तक के पोर्शन को आप टेल बोलेंगे। हेड जो है इसकी लंबाई क्या है 500 एंगस्ट्रम, और टेल की लंबाई है 1100 एंगस्ट्रम। बाकी हेड की जो लंबाई के अलावा कुछ इसकी चौड़ाई भी है, यानी कि मोटाई है, उसको आप 700 एंगस्ट्रम लिख देंगे, नोट कर लेंगे, बाकी आप इसे याद रखेंगे। देखिए हेड और टेल के बीच की जो स्ट्रक्चर, यहाँ पर एक ये स्ट्रक्चर दिख रही है राउंड शेप की, इसको आप बोलेंगे कॉलर, इसे कॉलर बोलेंगे। और फिर कॉलर के नीचे टेल जहाँ से स्टार्ट होती है उसको नेक बोलेंगे। बाकी अंदर देखिए ये रेड कलर से जो मैंने बनाया है ये न्यूक्लिक एसिड है, जो सामान्यतः डीएसडीएनए होता है। और ये जो डीएसडीएनए के बाहर की ये जो कवरिंग है, इसकी जो कवरिंग है हेड की, उसको बोलेंगे कैप्सिड। और आपको पता है पिछले लेक्चर में हमने बताया था कैप्सिड जो है वो कैप्सोमियर से बना होता है, तो ये भी आप याद रखेंगे। इसके बाद देखिए जो ये टेल वाला पोर्शन है, इसके ऊपर इसके ऊपर रिंग की तरह से स्ट्रक्चर होती है, और रिंग की तरह से स्ट्रक्चर मिल करके एक सीथ बना देती है, एक कवरिंग, एक प्रोटेक्ट प्रोटेक्टेड लेयर बना देती है प्रोटेक्शन के लिए, इसकी सुरक्षा के लिए। तो इसे आप क्या कहेंगे, सीथ बोलेंगे। इसे आप क्या बोलेंगे? सीथ बोलेंगे। लेकिन इसके अंदर की स्ट्रक्चर जो होती है, एक हॉलो जगह, खाली जगह होती है इसके अंदर, उसको बोलेंगे सेंट्रल कोर। बीच की जो जगह होती है उसको बोलेंगे सेंट्रल कोर। बाकी नीचे आ जाइए तो नीचे देखिए जो ये जहाँ पर टेल खत्म होती है उसके नीचे भी एक रिंग की तरह से स्ट्रक्चर दिखाया गया है जिसको आप बोलेंगे एंड प्लेट। बाकी एंड प्लेट से भी कुछ छोटी-छोटी स्ट्रक्चर निकली हुई हैं जिन्हें स्पाइक्स बोलेंगे। बाकी ये छह देखिए क्या है, बड़ी-बड़ी स्ट्रक्चर हैं छह, जिसको बोलेंगे टेल फाइबर्स। यह संख्या में छह होते हैं। तो ये खास चीजें हैं जिसके बारे में आप हमेशा याद रखेंगे। पहला तो आप देख लीजिए ऊपर के पोर्शन को आप हेड कहेंगे, बाकी नीचे के पोर्शन को आप टेल कहेंगे। हेड वाले पोर्शन में जो बाहर की कवरिंग है इसको आप बोलेंगे कैप्सिड। अंदर जो इसका जेनेटिक मटेरियल है ये न्यूक्लिक एसिड जो डीएसडीएनए हो सकता है सामान्यतः। बाकी हेड जहां पर समाप्त होता है वहां पर एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर जो कॉलर है, और फिर उसके नीचे जहां से टेल शुरू होती है ये वाला पोर्शन आप नेक कह देंगे। बाकी उसके नीचे जो टेल है उसके ऊपर की कवरिंग जो है वो सीथ है, अंदर की जो जगह है हॉलो स्पेस है उसको आप सेंट्रल कोर बोलेंगे। टेल के लास्ट में रिंग लाइक स्ट्रक्चर है जो, अ, ये देखिए एंड प्लेट है, और यहाँ से एंड प्लेट से भी प्रत्येक कॉर्नर से जो स्ट्रक्चर निकली हुई है छोटी-छोटी स्ट्रक्चर है वो स्पाइक्स हैं। बाकी जो ये बड़ी फाइबर लाइक स्ट्रक्चर संख्या में छः हैं वो क्या है, टेल फाइबर है। ये मान लीजिए कि बैक्टीरिया है और इसके ऊपर वायरस बैठा। वायरस कौन है, तो ये bacteriophage वायरस है, ये bacteriophage वायरस है। अब यह जब बैठता है तो अपने टेल फाइबर के हिसाब, टेल फाइबर की सहायता से ही bacteriophage बैक्टीरिया को पकड़ता है और इस तरह से इस तरह से करके नीचे यहाँ पर एक और स्ट्रक्चर होती है, आगे जब डिटेल में आप समझेंगे तो आपको पता चलेगा, इसकी लाइफ साइकिल में हम आपको बताएंगे। अ, उसी के, उसी के सहायता से यह बैक्टीरिया की वाल को पेनिट्रेट कर देता है, छेद कर देता है और छेद करके अपना जेनेटिक मटेरियल उस बैक्टीरिया में छोड़ देता है। देखिए नाम से आप कंफ्यूज ना होइए, बैक्टीरिया और bacteriophage बार-बार एक शब्द आ रहा है साथ ही में। तो bacteriophage क्या है, वायरस है, और बैक्टीरिया क्या है, बैक्टीरिया है। तो bacteriophage यानी कि वायरस बैक्टीरिया पर अटैक करता है। मैं बताना ये चाह रहा हूँ कि ये जो इसकी टेल फाइबर है इसी की सहायता से यह bacteriophage बैक्टीरिया को अटैक करता है, यानी उसे पकड़ता है और उसकी बॉडी को पेनिट्रेट कर देता है, उसकी वाल को पेनिट्रेट कर देता है।
अब इसमें क्या लिख लेंगे, कुछ खास बातें आप नोट कर लेंगे नीचे। तो देखिए क्या है, bacteriophage consist of polyhedral head, यानी कि पॉलीहेड्रल हेड से बना, जो आप यहाँ पर देख रहे हैं। ए शॉर्ट कॉलर, एक छोटी कॉलर यहाँ पर है। इसके अलावा क्या है, एंड हेलिकल टेल, और इसकी हेलिकल टेल है। तो आप हेडिंग डाल देंगे हेड और आगे लिख देंगे ए हेड कंसिस्ट ऑफ 2000 कैप्सोमियर्स विथ डीएसडीएनए, यानी जो हेड होता है ये बाहर की कैप्सिड जो लेयर है, कैप्सिड इसकी कवरिंग है। मैंने अभी बताया कि कैप्सिड कैप्सोमियर से बनी होती है, तो कैप्सिड जो है कैप्सोमियर के 2000 मॉलिक्यूल से बने होते हैं, यानी कि इसके अंदर जो कैप्सोमियर होता है वो 2000 की संख्या में लगभग पाया जाता है, तब जाकर के कैप्सिड तैयार होता है। कैप्सिड क्या है, कवरिंग है, और कैप्सोमियर क्या है, उसकी इकाई है। जैसे घर है, घर है तो एक कवरिंग समझिए, और उसमें जो ईंट लगे हुए हैं वो क्या है, कैप्सोमियर है। इसके बाद फिर देखिए टेल लिख देंगे और टेल में लिखेंगे the tail consist of an inner hollow tube. जो टेल इसकी पूंछ है, ये वाला पोर्शन है, यह इनर हॉलो ट्यूब से बन, ट्यूब से बनी होती है, यानी कि इसके अंदर हॉलो यानी खोखली संरचना है, एक ट्यूब है। इसके अलावा विथ, नहीं, which, which is surrounded by a contractile sheath, ये बात आप याद रखेंगे। ये जो हॉलो ट्यूब है ये कंट्रैक्टाइल सीथ से जो है ये घिरी होती है, यानी कि सराउंडेड, सराउंडेड का मतलब घिरी होती है। कंट्रैक्टाइल का मतलब ये होता है संकुचित हो सकती है, अपने हिसाब से ये जो है, छोटी बड़ी हो सकती है। जब पेनिट्रेट करता है bacteriophage किसी बैक्टीरिया को तो ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऐसे ऐसे आता है, तब उसमें छेद करता है। कैसे आप पंप से हवा भरते हैं साइकिल में, तो उसका जो रॉड है ऊपर नीचे ऐसे करते हैं, तो अगर वो कंट्रैक्टाइल ना रहेगा, ऊपर नीचे नहीं जाए जा सकेगा, तो फिर हवा कैसे भराएगा। तो बिल्कुल उसी तरह से ये छोटा बड़ा छोटा बड़ा इस तरह से हो सकता है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, कंट्रैक्टाइल बोलेंगे। बाकी आगे आप लिख देंगे विथ, चौबीस एनुलर रिंग, यानी कि ये जो रिंग की संख्या है वो चौबीस है। बाकी कम ज़्यादा आप बना सकते हैं, कोई गिन करके बनाना जरूरी नहीं है। इसके बाद है the distal end consist of basal plate, यानी जो इसका डिस्टल एंड है, डिस्टल एंड, अब डिजिटल ना समझिए, डिस्टल एंड, डिस्टल एंड का मतलब इसका जो दूरस्थ भाग है वो, वो किसका बना होता है, तो एंड प्लेट या फिर इसको बेसल प्लेट भी कह सकते हैं। एंड प्लेट के अलावा इसे बेसल प्लेट भी कह सकते हैं। यहाँ पर आप लिख सकते हैं बेसल प्लेट।
Basal plate, end plate को आप बेसल प्लेट भी कह सकते हैं। अब देखिए आगे है with tail fibre at each corner. अब प्रत्येक कॉर्नर पर, प्रत्येक कॉर्नर पर टेल फाइबर भी है उसी एंड प्लेट में। ये टेल फाइबर है जिसकी संख्या क्या है, छः है। फिर आगे लिख देंगे the bacteriophage attach to the bacteria, यानी जो bacteriophage है यह बैक्टीरिया से अटैच होता है। मैंने अभी बताया कि बैक्टीरिया के ऊपर ही पोषण लेता है और अपनी संख्या को बढ़ाता है। इसकी लाइफ साइकिल में आगे हम डिटेल में बताएंगे कि यह बैक्टीरिया के अंदर कैसे अपनी संख्या को बढ़ाता है। With help of these tail fibre, यानी कि यह जो bacteriophage है यह बैक्टीरिया के ऊपर इसी टेल फाइबर की सहायता से ही अटैच होता है और जुड़ करके बैक्टीरिया की वाल को, ये देखिए बैक्टीरिया की वाल को पेनिट्रेट कर देगा और पेनिट्रेट करके अपना ये जेनेटिक मटेरियल इस बैक्टीरिया के अंदर छोड़ देगा। बाकी आगे की क्या कहानी है वो सारा डिटेल हम आपको अगले लेक्चर में इसकी लाइफ साइकिल में देंगे। तो दोस्तों मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे कि bacteriophage क्या है और इसकी स्ट्रक्चर क्या है, इसमें इसके स्ट्रक्चर में कौन-कौन से भाग पाए जाते हैं, किस भाग का क्या काम है, किसे क्या कहते हैं, कैसे अपनी नोटबुक में इसे आपको नोट कर लेना है। तो बाकी नोट करके आप इसे दो तीन बार पढ़ लेंगे तो हमेशा के लिए आपको याद हो जाएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में इसकी लाइफ साइकिल के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।